दोस्तो बुलेट ट्रेन हम लोगों ने जपान से लेक़ आई है बुलेट ट्रेन का जो टेकनोलोजी वो हमारे पास में नहीं था तो कहीं नहीं जपनिज गवंकर्ट दोस्तो आज रफाल इंडिया में आया है फ्रांच से किस साई है कि हमारे पास में इस चीज का technology नहीं है हम बना सकते हैं टेक्नोलोजी लेकिन वो टेक्नोलोजी बनाने के लिए काफी टाइम लगेगा है वेलकम टू माई चानल क्विक फिक्स इंडिया मेरा नाम है रवी चंदर आना दोस्तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले है गवर्मेंट ने जो टायर पे रिस्टिक्शन किया है उसके उपर बात करेंगे और क्या-क्या इसके माइने है क्या-क्या इसके सुजाव है क्या-क्या हमारे सुजाव है इस सारी चीजों में हम लोग बात करेंगे दोस्तों पहले समझते है कि रिस्टिक्टेट कैटेगरी क्या है दोस्तों आटोमोटिव टायर मैनिफेक्चरर आसोसीशन जो है आत्मा इन्होंने गवर्मेंट को सुजाओ दिया है कि टायर को रिस्टिक्टेट कैटेगरी में डालना चाहिए डोमेस्टिक मैनिफेक्चरिंग ग्रोध बढ़ाने के लिए दोस्तों देख सकते हो आप कुण से कैटेगरी के टायर जैसे मोटर कार्ज है और जैसी सुपर बाइक टायर लॉरी के टायर यो रेडियल टायर यह सारे जो पहले फ्री कैटेगरी में थे ये सारे रिस्टिक्टे के टायर इंपोर्ट हो रहे है जो कंपनिया इंडिया में है जो टायर इंडिया में नहीं बनते है हाई टेकनलोजी टायर वह इंपोर्ट हो के आ रहे है और दूसरा काफी कंपनी जो चाइना की है या कोई इंडोनेशय की है जो कंपनिया इंडिया में एक्जिस नहीं करती ह तो कही न कही ये टायर इंपोर्ट अलाव होना चाहिए तो उसलिए गवर्मेंट ने उसे रिस्टिक्टेट काटेग्री में डाला है और बोला है सारी कमपनियों को अगर आपको इंपोर्ट करना है तो कही न कही लाइसंस के लिए डीजी एफ्टी थूरू अपलाए करना यह सब तायर यह उस करते हैं काफी ट्रइड करते हैं काफी ट्रोंड करना काफी दिक्कत होगा कोई भी मैनेफेक्ट्टर के लिए तो उन लोगों के लिए easy है कि यह import करके लिए क्या है क्योंकि अगर कोई भी चीज को manufacture करना है तो उसका एक process रहता है जिसे follow करना होता है और वो process का time consuming process है और plus उसका cost भी ज्यादा है तो आत्मनिरवर भारत यह हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मुद्जी का एक सपना है और यह हर देशवासियों का सपना है हमें चहिए कि हर टायर हमें मेडिल इंडिया मिले लेकिन इस चीज को time लगने वाला है क्योंकि overnight आप अगर बोलोंगे कि run flat टायर बनाना चालू क तो उस चीज का टेकनलोजी आमरे पास नहीं है तो कही ना कही यह टायर जो है वह हमें इंपोर्ट करके लेकर आने होंगे तो जो सारी प्रीमियम कार है जैसे BMW, Mercedes, Audi है यह सारी इंपोर्ट होके आ रही है कही ना कहीं इंडिया में असेंबल भी हो रही है लेकिन आपको यह में यह सेवेंटी स dough 75 इंग्रीडें बी इंपोर्ट हो के आते हैं सिंतेटिक रबर हो गया और इसके अंदर नायलॉन होते हैं स्टील बेल्ट होते हैं आइल लगते हैं काफी केमिकल्स लगते हैं यह सारे आज भी इंपोर्ड होके आ रहे हैं क्योंकि इंडिया में वह नहीं बना सकते हैं जैसा मानलों एक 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 जामपल देता हूँ अब लगते हैं तो उसका क्या था उसको सब लोगों ने रिकमेंड किया आप रॉंग फिट्मेंड करो मतलब दूसरा साइज दाल दीजे तो रॉंग फिट्मेंड हुआ कहीं जो मैनेफेक्टर है उसकी एक प्रोसेज होती है सेफ्टी वाइस की कौन से टायर उसमें लगने च कम रहेगा सेफ्टी भी कॉंपरमाइज हो सकती है सुपर बाइकर्स है दोस्तों काफी सुपर बाइकर्स है जितकी गाडियों की कीमत है 15-15-18-18 लाग जिन्होंने 100% डूटी पे की है मैं लब इंपोर्ट डूटी है जी एस्टी है सब कुछ पे किया है तो उनको भी जो टा बाड़ी खरीदी है उसके लिए मुझे टायर चाहिए आप मुझे बता दो कौन सी ब्रैंड इसके टायर बना रही है मैं डालने को रेडी हूं इनके पास आंसर ही नहीं रहेगा क्योंकि कोई कमनी टायर बना ही नहीं रही है इसका तो यह जो है फ्रस्टेशन जो राइडर बाड़े आपको बताना चाहूंगा जो गवर्मेंट और मैनिफेक्टरर के ला होते है मानलो जी एम मोटर इंडिया से बंद हो चुका है लेकिन जी एम मोटर को 15 साल तक पार्ट सप्लाई करना ये मैंडेटरी है इंडिया में अभी नई कंपनी जैसी किया आई है या कोई आज BMW जैसे Mercedes कोई नई खरीद रहा है वह आज कईने कई फीर है उसके मन में कि अगर मेरा टायर फटता है तो मुझे टायर मिलने वाला नहीं है तो कईने कई वह सेल भी कम होगा गाडियों का जो प्रीमिम गाडियों का है तो गवर्मेंट को ये सोचना जरूरी है कि उन्हो में टायर है क्या आप कोई भी मरेफ टायर के शोरूम में चले जाहिए उनको आप टाटा एग्जा का टायर मांगे एक नॉर्मल टायर भी मांगे उनके पास में अवलेबिलिटी का इस्यू है तो डिमांड सप्लाई जो है वह मैच अमरेफ भी नहीं कर पा रहा है तो कहीं में आत्मा को यह समझना चाहिए जो डिमांड जन्टरेट हो रही है क्या यह फुलफिल हो रहा है इंडिया में मिचली सबसे अवेक्टेट है इस चीज के अंदर कंपनी क्योंकि मिचलीन के जो कार के टायर से यह सारे इंपोर्टेट है मिचलीन का प्लांट है जो स्टाफ है जो अफेक्टेड हो चुकिए है मान लो इनके 1500 से 2000 डिलर भी है एक डिलर्शिप में पांच-पांच लोग काम करते तो यह सारे लोग कही न कई अफेक्टेड हुए है तो दोस्तों यह साइकल है जो रूख चुकी है मान लो मेरा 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 शौप है मिशलीन का और मेरे पास में स्टॉक नहीं है मेरे पास को मेरे को रेंड पे करना है तो मैं रेंड ने पे कर पा रहा हूं तो काफी चोटे-चोटे बिजनेस भी इससे तो यह सारे चीजे आने वाले दिनों में आने वाली है दोस्तो टेक्नोलोजी के बारे में बात करेंगे इंडिया में टायर मैनिफेक्ट्रिंग की जो टेक्नोलोजी है यह आज भी एक लिमिटेड है जो रन फ्लाट टायर होगर है इनके लिए काफी extensive technology लगती है काफी आज के लिए टायर रिसर्च जोस्तो यह लेवल में आजके तारीक में जैसे कार में बिया 6 आ गया है जो हम लोग एसी वगरे लेते हैं उसमें भी कैटेग्रिया थी एबी सी क्या यह कितना फ्यूल मत्लब कितना एनरजी एक तो वैसे डायर में भी आ चुका है लेकिन आज अपके सुजा होए टार इस्टिक्टेट करकिए तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजए है मैं उसे खालाइट करने को ट्राइज करूँ है गवंटनिय जो का तायर कंप्ली अकॉपनियों के साथ में कंसल्टेशन करना चाहिए और उनसे इंक्वाईरी करना चाहिए कि कौन से कौन से टाइप के टायर जो हो इंडिया में नहीं बन रहे है इन्होंने ट्रस्स दिखा है अमारी इंडिया गवर्मेंट पे और कही न कहीं इंडिया में आके इन लोग बिजनेस टार्ट किया यह कही न कही एक्स्पिरियंस प्लेयर है यह आके इंडिया में रिसर्च करेंगे और यह डेफिनेटली मेडिया टायर भी बना के देंगे इस तरीक में दोस्तो बाइक ओनर और कार ओनर यह उनको एक ही क्वेश्चन है कि मैंने गाड़ी खरीदिये मेरे हाड़न मनी से और क्या मुझे आप इस गाड़ियों के लिए टायर दे सकते हो क्या कौन सी कंपनी बना के देती हमें बताइए मैं उस गाड़ियों के उस कंप एक इस तायर मिले उनको जो मैं गुवर्मेंट को देना चाहता हूं मेरा एक सूजाओ यह है कि जो टार्ज इंडिया में नहीं बन रहे है at least उस tire को allow करना चाहिए import करने के लिए और जो जो company इंडिया में exist करती है जिनोंने employment generate किया है at least उस companyों को tire लाने के लिए allow करना चाहिए जो company इंडिया में exist नहीं करती है काफी Chinese company है जो distributed tire लेके आ रहा था वैसे company को आप band कर सकते हो या उनको restricted category में डाल सकते हो I hope और government officials ने कही न कही प्रेस रिलीज करके बताना चाहिए कि क्या इनका stand है कभी ये लोग allow करेंगे tire import ये जो fear जो create हुआ है tire related market में ये कही न कही हटना चाहिए जब government के officials इसके बारे में बात करेंगे तो ही इसमें पता चलेगा मैं try करूंगा कि उसको highlight करने के लिए दोस्तों अगर आप हमें instagram पे follow नहीं कर रहे है तो please follow कीजे हम वहाँ पे काफी car related bike related stories और post upload करते रहते है दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लीजे बाजू में एक bell icon है उसे भी प्रेश कर लीजे सो आने वाले सारे वीडियो का notification आपको जरूर आएगा riders please wear helmet driver please wear seat belt keep the road clean keep the road safe keep the city clean thank you